नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel update your GS में स्वागत है। दोस्तों, आज हमारा बालविकास प्रैक्टिस सेट तीसरा है। इसमें तीस महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे और उन प्रश्नों के व्याख्या को भी साथ साथ देखेंगे। ठीक है दोस्तों, और हम क्वेश्चन क्वेश्चन पढ़ेंगे और उसके बाद जो राइट आंसर होगा उसको टिक करते हुए चलेंगे। ठीक है दोस्तों, तो क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। पहला क्वेश्चन है, गिरोह अवस्था किस आयु वर्ग एवं विलंब विकास से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, आठ से दस वर्ष एवं सामाजिकरण। दोस्तों इसकी व्याख्या को देखेंगे। गिरोह अवस्था आठ से दस वर्ष एवं विलंब विकास सामाजिकरण से संबंधित है। आठ से दस वर्ष की आयु में बालक अपने समूह का सक्रिय सदस्य बन जाता है, जो किशोरावस्था में चरम पर पहुंच जाता है। गिरोह अवस्था समाजीकरण से संबंधित होता है। इसलिए क्वेश्चन नंबर एक का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, आठ से दस वर्ष एवं समाजीकरण। अगले क्वेश्चन की ओर देख चलेंगे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर दूसरा है, बालक का प्रारंभिक विकास मुख्यतः किस पर निर्भर है? बालक का प्रारंभिक विकास मुख्यतः किस पर निर्भर है? क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए, माता पिता पर। बालक के प्रारंभिक विकास पर उनके माता पिता का प्रभाव पड़ता है, इसलिए माता पिता बालक के प्रथम शिक्षक माने जाते हैं। ठीक है दोस्तों, राइट आंसर ए। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, काफ़ी लंबा क्वेश्चन है और ऐसे प्रश्न सीटेट और Mptet में पूछे जा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तीसरा है, <clears throat> एक अध्यापक अध्यापिका ने पाया कि एक विद्यार्थी वर्ग बनाने में कठिनाई अनुभव कर रहा है। उसने अनुमान लगाया कि वह हीरे का चित्र बनाने में भी कठिनाई अनुभव करेगा। उसने निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर आधारित होकर यह अनुमान लगाया? ठीक है दोस्तों, तो क्वेश्चन नंबर तीसरे का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए, विकास एक व्यवस्थित क्रम में होने वाली होने की प्रवृत्ति से संबंध है। दोस्तों अध्यापक अध्यापिका ने यह अनुमान लगाया कि चूंकि विकास एक व्यवस्थित व्यवस्थित क्रम में होता है, इसलिए यदि एक विद्यार्थी वर्ग बनाने में कठिनाई अनुभव कर रहा है तो उसे हीरे का चित्र बनाने में भी कठिनाई होगी। ठीक है, राइट आंसर ए हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे। क्वेश्चन नंबर है हमारा चार। <clears throat> चार नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन किसी व्यक्ति के मानसिक स्वास्थ्य को उत्तम रूप से प्रदर्शित करता है? ठीक है दोस्तों, तो राइट आंसर ठीक हो जाएगा इनमें से सभी।
पूर्ण अभिव्यक्ति, संगतिकरण और सामान्य लक्ष्य की ओर निर्देशन। ऑप्शन बी हो जाएगा मानसिक विकारों का न होना। ऑप्शन सी व्यक्तित्व के विकारों से मुक्ति। इसलिए राइट आंसर डी हो जाएगा इनमें से सभी। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर पाँच, निम्न में से कौन सा वंशानुक्रम का नियम नहीं है? निम्न में से कौन सा वंशानुक्रम का नियम नहीं है दोस्तों? तो वंशानुक्रम का नियम नहीं है अभिप्रेरणा। इसकी व्याख्या को देखेंगे दोस्तों। पूर्ण पूर्ण अभिव्यक्ति, संगतिकरण और सामान्य लक्ष्य की ओर निर्देशन, मानसिक विकारों का न होना, व्यक्तित्व के विकारों का न होना, संवेगात्मक संतुलन आदि किसी व्यक्ति के मानसिक स्वास्थ्य को उत्तम रूप से प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है हमारा छः। क्वेश्चन नंबर छः है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा बच्चों के समाजीकरण को प्रगतिशील मॉडल के संदर्भ में सही नहीं है? यहाँ नहीं पूछा है दोस्तों, कौन प्रगतिशील के संदर्भ में मॉडल प्रगतिशील प्रगतिशील मॉडल के संदर्भ में सही नहीं है। क्वेश्चन नंबर छः का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बी। क्वेश्चन नंबर छः का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बी। बच्चे विद्यालय में बताई गई बातों को स्वीकार करते हैं, चाहे उनकी सामाजिक पृष्ठभूमि कुछ भी हो। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे। क्वेश्चन नंबर है हमारा सात। यहाँ एक शब्द लिखा है, सूझ द्वारा सीखने के सिद्धांत का प्रतिपादन। यह कथन किसने दिया? सूझ द्वारा सीखने के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने दिया है दोस्तों? तो यह सिद्धांत कोहलर महोदय ने दिया है। सूझ द्वारा सीखने का सिद्धांत कोहलर महोदय ने दिया है। राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है हमारा आठ, प्रगतिवादी शिक्षा। प्रगतिवादी शिक्षा क्या है? तो समस्या समाधान और आलोचनात्मक चिंतन पर अधिक बल देती है। प्रगतिवादी प्रगतिवादी शिक्षा समस्या समाधान और आलोचनात्मक चिंतन पर अधिक बल देती है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है हमारा नौ, बुद्धि के तरल क्रिस्टलीय प्रतिमान के प्रतिपादक कौन हैं? बुद्धि के तरल क्रिस्टलीय प्रतिमान के प्रतिपादक कौन थे? यहाँ पूछा है थे, कौन थे? तो कैटल महोदय थे। बुद्धि के तरल क्रिस्टलीय प्रतिमान के प्रतिपादक कैटल महोदय थे। राइट आंसर ए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस है दोस्तों, व्यक्तित्व मापन का स्याही धब्बा परीक्षण है। व्यक्तित्व मापन का स्याही धब्बा परीक्षण है तो प्रक्षेपण परीक्षण है, प्रक्षेपण परीक्षण है। इसकी व्याख्या को देख लेते हैं। व्यक्तित्व मापन का स्याही धब्बा परीक्षण प्रक्षेपण परीक्षण के अंतर्गत आता है। इसकी खोज हरमन रोसा महोदय ने किया था। हरमन रोसा, सभी जानते हैं हरमन रोसा महोदय ने प्रक्षेपण की खोज की थी। ठीक है, स्याही धब्बा परीक्षण का खोज किया था। हरमन रोसा नाम के स्विस मनोवैज्ञानिक स्विस मनोवैज्ञानिक ने बीसवीं शताब्दी में की थी, इसलिए इसे रोसा मस लक्ष्य परीक्षण भी कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है हमारा ग्यारह, ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, इनमें से कौन मनोवैज्ञानिक भाषा विकास से संबंधित हैं? तो चोमस्की, चोमस्की मनोवैज्ञानिक भाषा विकास से संबंधित है। यह सीटेट और यूपी टेट दोनों परीक्षाओं में पूछा गया था। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है हमारा बारह, कक्षा में जेंडर रूढ़िबद्धता, कक्षा में जेंडर रूढ़िबद्धता से बचने के लिए एक शिक्षक को, एक शिक्षक को लड़के लड़कियों को एक साथ अपारंपरिक अपारंपरिक भूमिकाओं में रखना चाहिए। कक्षा में जेंडर रूढ़िबद्धता से बचने के लिए कक्षा में शिक्षक को लड़के लड़कियों को एक साथ अपारंपरिक भूमिकाओं में रखना चाहिए। राइट आंसर भी हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर तेरह, वैयक्तिक भिन्नता का क्या अर्थ होता है? वैयक्तिक भिन्नता का क्या अर्थ होता है? तो वैयक्तिक भिन्नता का अर्थ होता है कोई दो व्यक्ति शारीरिक, मानसिक योग्यता और संवेगात्मक दशा में समान और एक जैसे नहीं होते हैं। राइट आंसर भी हो जाएगा तेरह का क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है हमारा सत्रह, चौदह नंबर क्वेश्चन है, सतत और व्यापक मूल्यांकन की योजना। सतत और व्यापक मूल्यांकन की योजना में व्यापक शब्द के अलावा निम्नलिखित के द्वारा समर्थित किया जाता है। तो क्या समर्थित किया जाता है दोस्तों? जेपी गिलफोर्ड का बुद्धि संरचना का सिद्धांत समर्थित किया जाता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है हमारा पंद्रह, निम्नलिखित में से कौन सा चिंतन अनुसंधान चिंतन अनुसंधान से संबंधित है? चिंतन अनुसंधान से क्या संबंधित है? तो दोस्तों परंपरागत चिंतन, विकेंद्रित चिंतन, वैज्ञानिक चिंतन, यानी ये सभी राइट आंसर डी हो जाएगा। ये सभी चिंतन अनुसंधान से तीनों संबंधित हैं। राइट आंसर डी। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है हमारा सोलह, वंचित शिक्षार्थियों के साथ, वंचित शिक्षार्थियों के साथ व्यवहार करने के संदर्भ में अध्यापक अध्यापिका को निम्नलिखित मूल्यों में से किसमें विश्वास व्यक्त करना चाहिए? तो दोस्तों, छात्रों की सफलता हेतु व्यक्तिगत उत्तरदायित्व में विश्वास व्यक्त करना चाहिए। <clears throat> अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह, डैश के अतिरिक्त निम्नलिखित सभी के कारण अधिगम अक्षमता उत्पन्न हो सकती है। तो दोस्तों, सांस्कृतिक कारण, सांस्कृतिक कारक के अतिरिक्त निम्नलिखित सभी के कारण अधिगम अक्षमता उत्पन्न हो सकती है। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है हमारा अट्ठारह, प्रतिभाशाली शिक्षार्थी को, प्रतिभाशाली शिक्षार्थी को ऐसे सहयोग की आवश्यकता होती है जो सामान्यतः विद्यालयों द्वारा उपलब्ध नहीं कराए जाते हैं। ठीक है, राइट आंसर भी हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर है हमारा उन्नीस, दुबले पतले एवं क्षीण शरीर तथा कमजोर हृदय वाले बच्चों को कहा जाता है। दुबले पतले, क्षीण शरीर तथा कमजोर हृदय वाले बच्चों को क्या कहा जाता है? तो समस्यात्मक बालक इनको कहा जाता है, इनको समस्यात्मक बालक कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बीस, बालक में अपराधी प्रवृत्ति के विकसित होने का मुख्य कारण है। बालक में अपराधी प्रवृत्ति विकसित होने का मुख्य कारण है। तो क्या मुख्य कारण है दोस्तों? परिवार में वातावरण। परिवार का वातावरण कैसा है उससे बालक में अपराधी प्रवृत्ति के विकसित होने का कारण होता है। परिवार का जैसा माहौल रहेगा बच्चा वैसा ही करेगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है हमारा, विद्यार्थियों में निम्न उपलब्धि का सबसे प्रमुख कारण है। विद्यार्थियों में निम्न उपलब्धि, ये चारों में से सबसे प्रमुख कारण क्या है? तो सबसे प्रमुख कारण है दोस्तों असुरक्षा और चिंता। विद्यार्थियों में निम्न उपलब्धि का सबसे प्रमुख कारण असुरक्षा और चिंता है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर बाईस है, अधिगम स्थानांतरण के द्वितत्व सिद्धांत के प्रवर्तक, द्वितत्व सिद्धांत के प्रवर्तक कौन थे? तो द्वितत्व सिद्धांत के प्रवर्तक स्पीयरमैन थे। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर बाईस, <clears throat> राइट आंसर बी। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तेईस है, बच्चे, सिर्फ बच्चे लिखा है, बच्चे क्या होते हैं? बच्चे जिज्ञासु प्राणी होते हैं, जिज्ञासु प्राणी होते हैं जो अपने चारों ओर के जगत को खोजने के लिए अपने ही तर्कों और क्षमताओं का उपयोग करते हैं। राइट आंसर ए। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर है हमारा चौबीस। प्रायः शिक्षार्थियों की त्रुटियां, प्रायः शिक्षार्थियों की त्रुटियां डैश की ओर संकेत करती हैं। क्वेश्चन नंबर चौबीस का राइट आंसर हो जाएगा ए, वे कैसे सीखते हैं। प्रायः शिक्षार्थियों की त्रुटियां वे कैसे सीखते हैं की ओर संकेत करती हैं। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है और काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। संवेग का कौन सा सिद्धांत इस विचार को मानता है कि संवेगात्मक अनुभव संवेगात्मक व्यवहार पर आधारित है? संवेग का कौन सा सिद्धांत इस विचार को मानता है कि संवेगात्मक अनुभव संवेगात्मक व्यवहार पर आधारित है? क्वेश्चन नंबर पच्चीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जेम्स लैंग सिद्धांत, जेम्स लैंग सिद्धांत, ठीक है, पर आधारित है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है हमारा, आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत द्वारा प्रतिपादित किया गया था। आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत द्वारा प्रतिपादित, किसके द्वारा पदानुक्रम सिद्धांत प्रतिपादित किया गया है? तो दोस्तों मैस्लो महोदय द्वारा आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत प्रतिपादित किया गया है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है दोस्तों, अधिगम को प्रभावित करने वाला व्यक्तिगत कारक है। अधिगम को प्रभावित करने वाला व्यक्तिगत कारक है, तो क्या कौन सा कारक है दोस्तों? परिपक्वता एवं आयु। अधिगम को प्रभावित करने वाला व्यक्तिगत कारक परिपक्वता एवं आयु है। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, मौखिक मार्गदर्शन कम प्रभावी है। मौखिक मार्गदर्शन कम प्रभावी है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कौशल में शिक्षण। मौखिक मार्गदर्शन कम प्रभावी है कौशल के कौशल के शिक्षण में। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर उनतीस, विभेदक परीक्षण, विभेदक परीक्षण का उपयोग किस मनोवैज्ञानिक ने भारतीय अनुकूलन के अनुसार विकसित किया है? तो विभेदक परीक्षण का उपयोग किस मनोवैज्ञानिक ने भारतीय अनुकूलन के अनुसार विकसित किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, जे एम ओझा।
दोस्तों जे एम ओझा ने अमेरिका की मनोवैज्ञानिक कारपोरेशन के द्वारा प्रकाशित तथा बैनेट, सिसोर तथा बेजमैन के द्वारा तैयार किया गया विभेदक अभिक्षमता परीक्षण टी ए टी के प्रारूप पर प्रारूप एल का अनुशीलन भारतीय अनुकूलन के अनुसार किया है। राइट आंसर डी हो जाएगा, जे एम ओझा। दोस्तों इस सीरीज का, इस प्रैक्टिस सेट प्रैक्टिस सेट बालविकास प्रैक्टिस सेट का तीसरे का लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तीस। निम्नलिखित में से कौन सा कारक स्मृति के स्मृति से संबंधित नहीं है? स्मृति से संबंधित नहीं है यहाँ पूछा है दोस्तों। तो क्वेश्चन नंबर तीस का राइट आंसर हो जाएगा अनुभूति। इसका एक्सप्लेनेशन सुनिए दोस्तों। पहचान, धारण तथा पुनर्स्मरण का सीधा प्रबंध स्मृति से है, जबकि अनुभूति विशेष परिस्थितियों में होने वाली क्रिया है। तो इसलिए क्वेश्चन नंबर तीस का राइट आंसर डी हो जाएगा अनुभूति। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हमारा वीडियो अगला आने वाला सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके। वीडियो को पूरा पूरा देखने के लिए धन्यवाद।